हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं exide industries की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो exide industries में आप देख रहे होंगे स्टॉक में यहाँ पे अपन को एक तेजी देखने को मिली फ्राइडे के सेशन में। वेल यहाँ पे अगर आप देखें तो असेंडिंग ट्रायंगल की फॉर्मेशन बनती हुई नजर आ रही है कुछ। यहाँ पे ये आप देखें तो ऊपर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है, नीचे से हर बार इस लेवल पे सपोर्ट लेता है। तो असेंडिंग ट्रायंगल की कंप्लीट अच्छी फॉर्मेशन बन रही है और इसीलिए आप देखें breakout देने की कोशिश जरूर करी स्टॉक ने, बट यहाँ पे उतना सस्टेन नहीं कर पाया। ऊपर 495 पे प्रॉफिट बुकिंग भी हुई है और तेजी के साथ सेल ऑफ रहा है, तो यहाँ पे सस्टेन तो नहीं कर पाया। अब यहाँ पे ये तेजी इसीलिए है क्योंकि स्टॉक के नतीजे भी अच्छे रहे, इसीलिए आप मूव भी अपन को देखने को मिल रहा है। हालांकि नतीजे थोड़े पहले आ गए थे, बट यहाँ पे अब मूव अपन को थोड़े बाद में देखने को मिल रहे हैं। नतीजे जो आए थे अपने वो यहाँ पे अप्रैल के अराउंड आ गए थे यहाँ पे, बट अपने जो अभी का जो मूव बनते हुए नजर आ रहा है वो बाद में है थोड़ा। अब यहाँ पे आप देखें तो एक बार नज़र डाल लेते हैं फिर से, भले ही नतीजे पुराने हुए हों। तो 4173 CR की यहाँ पे सेल्स रही हैं और लास्ट टाइम में 3677 CR की रही हैं। एक्सपेंसेस अपने 3725 CR के रहे, लास्ट टाइम 3305 के थे। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 448 CR का रहा, लास्ट टाइम 372 CR का था। Other income 5 CR, last time 36 CR, यहाँ पे थोड़ी गिरावट हुई है। इंटरेस्ट रेट अपना जो सॉरी इंटरेस्ट अपना 31 CR, last time 21 CR, तो इंटरेस्ट में बढ़ोतरी हुई है इस बार। 142 CR का अपना डेप्रीशिएशन रहा और लास्ट टाइम ये था 131 CR का, तो डेप यहाँ पे अपना ये भी बढ़ते हुए नजर आया। प्रॉफिट बिफोर टैक्स अपना 281 CR का आता है, लास्ट टाइम 256 CR। Net profit 186 CR का और लास्ट टाइम 181 CR का। ओवरऑल आप देखें तो EPS थोड़ा सा बढ़ा है, 2.17 रुपीज हो गया, लास्ट टाइम 2.12 रुपीज था। इन्वेस्टर्स पे नजर डालें तो FII ने अपने स्टेक थोड़े बढ़ाए, 13.57 कर दिए। और DI को आप देखें तो यहाँ पे DI ने अपने हल्के से स्टेक अपने घटाते हुए नजर आया, 18.57 हो गए। अदरवाइज आप प्रमोटर्स पे डालें नजर तो वो इंटैक्ट हैंगे एज इट इज। अब यहाँ पे जो समझने वाली बात, स्टॉक ने breakout दिया, सस्टेन नहीं कर पाया, तो नेक्स्ट सेशन के लिए पहला टारगेट तो अब यही वाला है अपना 482 और यहाँ पे 485, जहाँ पे सबसे ज़्यादा रेजिस्टेंस देखने को मिलती है। आप देखें ऑलरेडी 2-3 कैंडल यहाँ रिवर्स दिखा चुकी हैं, यहाँ भी दिखा चुकी हैं, ठीक है। तो ये सस्टेन करेंगी तो अपन को 500 का लेवल यहाँ कहीं तक देखने को मिलेगा। तो दूसरा टारगेट ये है। इसके बाद अगर सस्टेन करता है तो फिर स्टॉक जाएगा 510 का कुछ ये लेवल पे, और इसके बाद फिर अपन को दिखेगा 525 का। अब यहाँ पे देरी है बस breakout की, डेफिनेटली देगा, अभी नहीं देगा तो थोड़ा टाइम लेके 2-4 दिन में देगा ज़रूर, बट आएगा ज़रूर breakout. स्ट्रॉन्ग सपोर्ट यहाँ 20 डे EMA का बनता जा रहा है, ऊपर के लेवल पे भी आप देखें तो उसी लेवल का सपोर्ट बनने वाला है। जो इंपॉर्टेंट है स्टॉक में कि स्टॉक में जब ट्रायंगल का यहाँ breakout होगा तो जाहिर सी बात है ऊपर की दिशा में जाएगा, नतीजे अच्छे रहे ही हैं। तो आप अगर इसमें देखें तो ऑलरेडी स्टॉक ने रिटर्न जो निकाले थे अपने, वो रिटर्न अच्छे निकल के आए। यहाँ कहीं से अगर स्टॉक को पकड़ते हैं मार्च मार्च में तो 66% रिटर्न निकाले, उसके बाद स्टॉक साइडवेज हो गया। तो स्टॉक की ये आदत है कि स्टॉक एक अच्छे रिटर्न निकालने के बाद साइडवेज हो जाता है, या 41 डेज साइडवेज रहा, अब फिर से तेजी पकड़ रहा है। तो मान लीजिए यहाँ से अगर स्टॉक फिर से चलने की कोशिश करता है और यहाँ से अगर 600 के आंकड़े दिखाता है 27% के मूव पे, तो फिर स्टॉक यहाँ पे एक अच्छे मूव दिखा देगा। इसके बाद मान लीजिए साइडवेज हो जाता है, एक बेस फिर बनाएगा और यहाँ से फिर चलेगा तो 700 के आंकड़े के लिए, तो कुछ ऐसे चलने वाला है अपना।
exide industry. तो आई होप ये ऊपर की सारी चीज़ें क्लियर होंगी। ये सारे अपने एज अ रेजिस्टेंस रहने वाले हैं, ये सारे अपने रेजिस्टेंस रहेंगे। बात आती है कि स्टॉक में सपोर्ट कहाँ होगा, तो सपोर्ट की बात आती है तो सपोर्ट आप देखें स्टॉक में जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनेगा अपना नीचे की दिशा में वो रहेगा 470 पे पहला तो, क्योंकि स्टॉक ऑलरेडी 475 पे है जो कि साइकोलॉजिकल लेवल ही होता है फोर, और इसके बाद अगर फर्दर जो स्टॉक सपोर्ट में दिखाएगा वो रहेगा ट्रेंड लाइन के पास। इस ट्रेंड लाइन को नहीं टूटने देगा, जब तक ये ट्रेंड लाइन नहीं टूटती है तो स्टॉक में इसी के सहारे ऊपर की दिशा निर्धारित होती रहेगी। तो आई होप ये मैंने नीचे के लिए दो सपोर्ट बता दिए और इन्हीं के साथ exide industries ऊपर डेफिनेटली जाएगा, तो नज़र में रखिएगा इस स्टॉक को। अब बात आती है कि स्टॉक में तेज़ी तो आएगी, कहीं यहाँ से फॉल ना कर जाए। वेल अगर यहाँ से बाय एनी मीन्स कोई वीकनेस अगर दिखती है तो ट्वेंटी डे ई में स्टॉक अच्छा सपोर्ट दिखाएगा। मार्केट कितना भी अनसर्टेन रहे यहाँ से बाउंस बैक की पूरी संभावनाएं रहेंगी। तो आई होप यहाँ मैंने सारी चीज़ें क्लियर कर दी। आपको बता दूं मैं लाइव भी रहता हूँ मंडे टू फ्राइडे रात में नौ बजे और सुबह दस बजे से, तो आप अपनी QUERIES वहाँ पर भी क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, तो this is me Shubham Yadav signing off.